आपको पेट में गैस की समस्या थी इन्होंने आठ से दस जगर डॉक्टर के पास जाकर इलाज करा है लिए इनको कोई भी फाइदा नहीं हुआ और ये लगातार दवाई भी खा रहे थी इन्हों बारा तेरा सालों से लेकिन इनको बिल्कुल भी अच्छा महसूस नहीं हो रह था लेकिन 25 दिसमबर को जी यह फॉस्ट ताइम हमारे चर्च में आए फॉस्ट टाइम जब यह चर्च और मास्प्रेर हुई मास्प्रेर के बाद जब घर गये इनका कहना ही है कि उसके बास से नहीं दवाई खाना बिल्कुल बंद कर दिया और वह गैस की समस्या से अब य बहुत जगह चले गए फिर भी लगबक इतने डॉक्टर लोगों के पास चले गया आप आप चले गया इसके बाद मैं जाना इस और ठीक होता ही नहीं करके अर मेडिकर से हमेशा दावाई खाती थी जिक लेकिन फिर नहीं होता था और मैं 25 दिसमबर को यहां पहले आए हू फर्स्टाइम चर्चाए 25 दिसम्बर को फिर फिर वो जिन से मेरा पेट में दर्द होना बंद हो गया है मैं दवाई भी नहीं खा रही हूँ 25 तारिए आप 12-13 सालों से आप पेट की समस्या से दवाई खा रहे थे साथ आप डॉक्टर के पास में गए लेकिन कुछ नहीं हुआ आप डॉक्टर के पास जाना छोड़ दिये और जब भी पेट में समस्या होता था आप मेडिकल से दवाई लेते थे 25 दिसम्बर को आप आए उस समय जब प्रातना हुआ तो 25 तारिख से लेकर अभी तक आपके पेट में कोई समस्या नहीं है और आप दवाई नहीं खा रहे हो बड़ी कवाई है हम तारीख करेंगे यह बहुत बड़ी कवाई है चर्च जोर से सोचो 12-13 साल से 12-13 साल कोई कम होता है 12-13 साल से इस बहन को पेट की समस्या थी साथ आठ डॉक्टर के पास चली गई बहन साथ आठ साल साथ आठ डॉक्टर के पास गई 12-13 सालों से यह दवाई खा रही है लेकिन ठीक नहीं हुआ लेकिन लाश्ट 25 दिसंबर को यह पहली बार चर्च आई और जब चर्च आई उसी वक्त प्रभू ने इसको चुआ और 25 तारीक से लेकर आज की तारीक तक वो 13 साल की पेट की समस्या जा चुकी है तारीफ करेंगे ताली बचा कर